Welcome to English Baba channel. Class 12 English की जो पोएम नंबर 4 है a thing of beauty, आज हम करेंगे उसके question answer. तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो। आई होप आपने वीडियो को लाइक कर दिया है और अभी तक मेरे भाई चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दो सो दैट आपको हमारे सारे अपडेट्स मिलते रहें। Question number 1, list the things of beauty mentioned in the poem. तो इस पोएम के अंदर जो ब्यूटी, जिनको सुंदर चीजें कह रहे हैं पोएट जॉन कीट्स, वो क्या-क्या हैं, उनकी हमें लिस्ट बनानी है। तो देखो पूरा क्वेश्चन हमने, सॉरी पूरा आंसर क्वेश्चन से ही, the things of the beauty mentioned in the poem are, ये पूरा मैंने क्वेश्चन से उठाया है। कौन-कौन सी चीजें हैं? सन सूरज है, मून चाँद है, ट्रीज हैं, फ्लावर्स हैं, वाटर है, वाटर स्ट्रीम्स है। तो जो भी नेचुरल चीजें हैं जो भगवान ने बनाई हैं उन सबको जो जॉन कीट्स हैं वो क्या कह रहे हैं, ये सारी थिंग ऑफ ब्यूटी है। Next, list the things that cause suffering and pain. उन चीजों की लिस्ट बनानी है जो सफरिंग यानी परेशानी देती हैं, दर्द देती हैं। The things that cause suffering and pain are, number one, number one है मैलिस। मैलिस क्या होता है? A wish to hurt other people. यहाँ पे ये देखो इमेजेस से समझो, जब हम अपने मन में कुछ इस तरह की इच्छा रखते हैं कि दूसरों का नुकसान हो जाए, दैट इज कॉल्ड मैलिस। डिसअपॉइंटमेंट, जब हम निराश होते हैं, ठीक है, तो जिससे हमें पेन होता है। अनहेल्दी लाइफ स्टाइल, आज का जो लाइफ स्टाइल है वो कैसा हो गया है भाई साहब, अ, पिज्जा, बर्गर, ये दारू, बियर, तो अनहेल्दी लाइफ स्टाइल या नेगेटिव थॉट्स। यहाँ देखो ये जो नेगेटिव विचार हैं ये भी हमें पेन और सफरिंग देते हैं। Next, what does the line therefore we are wreathing a flowery band to bind us to the earth suggest to you? So children, poem में एक लाइन है कि रेथिंग अ फ्लावरी बैंड, इसका मतलब क्या है? देखो इसका मतलब ये है कि इस नेचर ने हमको इतनी ज्यादा सुंदर सुंदर चीजें दी हैं जिसकी वजह से हम इससे जुड़े रहते हैं। ठीक है, बाइंड का मतलब है जुड़े रहते हैं। हमारी अर्थ पे इतनी सुंदर सुंदर चीजें हैं नेचर ने जो बनाई है नेचर की तरफ से, और वो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है सबके लिए। This line suggest that this world is full of beautiful things. इस लाइन का मतलब है ये जो संसार है सुंदर सुंदर चीजों से भरा हुआ है। देखो आप ये नजारा देखो, जैसे ही हम नजारा देख रहे हैं कितना सुंदर लग रहा है। एक पेड़ है, यहाँ से सन है, यहाँ पे वाटर है, यहाँ पे ग्रीनरी है, which gives us pleasure and bind us to earth. तो और ये जो सुंदर सुंदर चीजें हैं हमको खुशियां देती हैं, हमको प्लेजर देती हैं और हमें हमारी अर्थ से जुड़ाव जो हमारा है वो रखती है। चिल्ड्रन, इस तरह का वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है, प्लीज एक सब्सक्राइब कर देना। आपका एक सब्सक्राइब, आपका एक लाइक हमारा मोटिवेशन बढ़ाता है। सो आई होप आपने वीडियो को लाइक कर दिया होगा।
What makes human beings love life in spite of troubles and suffering? अब ये क्वेश्चन कह रहा है कि भले से इंसान की लाइफ में बहुत सारे दुख दर्द आते रहते हैं, फिर भी हम अपने जीवन से प्यार क्यों करते हैं? पहले इस इमेजेस से समझो। चिल्ड्रन देखो, जो जॉयज हैं या अप एंड डाउन है वो तो लाइफ का पार्ट है, दुख आएंगे तो खुशियां भी आएंगी, तो क्या इसके चक्कर में हम जीना छोड़ दें? नहीं। संसार में इतनी अच्छी अच्छी चीजें हैं, नेचर ने हमें दी हैं, उसकी वजह से हम खुश रहते हैं। Life is full of ups and downs. जो लाइफ है पूरी तरह से, अ, खुशियां और गम दोनों से भरी हुई हैं। दुख आएगा तो खुशियां भी आएंगी। Troubles and suffering are part of it. अब यहाँ यहीं से मैंने ये उठाया है, ट्रबल्स एंड सफरिंग, परेशानियां हैं, दर्द, वो सब लाइफ का पार्ट है। येट, येट का मतलब होता है फिर भी, द ब्यूटीफुल थिंग्स, जो सुंदर सुंदर चीजें हैं, ठीक है। अब इसके बाद ये पूरी रेड लाइन मैंने पूरी क्वेश्चन से ही कॉपी पेस्ट कर दिया है। Make human beings love life, जो सुंदर सुंदर चीजें हैं। चिल्ड्रन एक चीज याद रखना, जब भी जॉन कीट्स यानी जो पोएट हैं इस पोएम के, जब भी वो बात कर रहे हैं ब्यूटीफुल थिंग्स की, तो यहाँ पे वो ब्यूटीफुल थिंग्स का मतलब है और ऐसी चीजें जो नेचर ने बनाई हैं, जो सारी सुंदर हैं। चिल्ड्रन अगर आपने अभी तक हमें Instagram पे फॉलो नहीं किया है तो English Baba डॉट ई बी मुझे Instagram पे फॉलो कर लो, और आप मेरे साथ वहां बात भी कर सकते हो, मुझे मैसेज भी कर सकते हो, और लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। इसके अलावा अगर आप चाहते हो कि सर आपके अपडेट्स हमें मोबाइल फोन पे भी मिलते रहें, तो आप मुझे टेलीग्राम पे आज ही ज्वाइन कर लो। टेलीग्राम का जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया। Next, why is grandeur associated with the mighty dead? जो ग्रैंडियर है, ग्रैंडियर का मतलब क्या होता है? ग्रैंडियर का मतलब है जिसने एक ऐसा महान काम किया हो, ग्रेट। तो माइटी डेड का मतलब है वो लोग जो मर गए हैं। यहाँ, यहाँ पे बात हो रही है हमारे पूर्वजों की, हमारे फोर फादर्स की। इसका आंसर मैं इस तरह से समझाऊंगा। चिल्ड्रन आपको याद होगा भारत की आजादी में न जाने कितने लोगों ने, कितने हमारे वीर जवानों ने अपनी जानों की बाजी लगा दी और तब जाके हमें यह आजादी मिली है। क्लास टेंथ में आपने ये वाला चैप्टर पढ़ा था, नेल्सन मंडेला वाला। इसका मतलब ये है जो हमारे पूर्वज हैं, जो हमारे फोर फादर्स हैं, जिन जो अब इस दुनिया में नहीं है, उन्होंने हमारे इस जीवन को बेहतर बनाने के लिए अपने, अ, जो प्राण है वो दाव पे लगा दिए। तो अब हम आंसर लिखेंगे, my dead means our forefather. My dead का मतलब है हमारे पूर्वज। दे डिड, सॉरी यहाँ दे आएगा, they did number of noble deeds, उन्होंने बहुत अच्छे अच्छे काम किए अपने टाइम पे। Their sacrifice for their nation, इनका जो सेक्रीफाइस था अपने अपने नेशन के लिए, इंस्पायर अस, उनका जो, जो सेक्रीफाइस है वो हमें आज भी इंस्पायर करता है। दैट इज वाई, इसीलिए अब ये पूरा मैंने क्वेश्चन से ही कॉपी किया है। Grandeur is associated with mighty dead.
Do we experience things of beauty only for short moments or do they make lasting impression on us? अब ये क्वेश्चन पूछ रहा है कि जो सुंदर सुंदर चीजें हैं वो हमें केवल थोड़ी देर के लिए खुश करती हैं या हमेशा के लिए लॉन्ग लास्टिंग इंप्रेशन है। चिल्ड्रन, कोई ट्री है, जब भी आप उसकी छाया में बैठोगे तो आपको अच्छा लगेगा। जब भी कोई रिवर है, जब भी आप उसके वाटर में जाओगे, स्विमिंग करोगे, बैठोगे ग्रीनरी में, तो हमेशा अच्छा लगेगा। तो आंसर है जो थिंग्स ऑफ ब्यूटी है थोड़ी देर के लिए नहीं, जब भी हम उसमें जाएँगे, जब भी हम उसको फील करेंगे, वो हमें खुश करेंगे। Things of beauty make a lasting impression on us, पूरा यहीं से उतार दिया। द पोएट जो जॉन कीट्स हैं also says a thing of beauty is a joy forever. जो पोएट हैं वो भी ये वाली बात कहते हैं कि एक सुंदर चीज होती है वो हमेशा आनंददायक, खुश दे, खुश, आ, खुशियाँ देने वाली होती है। What image does the poet use to describe the beautiful bounty of the earth? Beautiful bounty का मतलब है कि ये जो अर्थ है ये सुंदर सुंदर चीजों से भरी हुई है। और वो क्या इमेज यूज करते हैं? The poet use the image of, वो एक लाइन यूज करते हैं, क्या कहते हैं? An endless fountain of immortal drink is pouring from the heaven brink, यानी कि सीधे स्वर्ग से, सीधे जन्नत से, सीधे भगवान की तरफ से एक एंडलेस फाउंटेन है। मतलब हमारी इस नेचर में इतनी चीजें हैं कि भाई साहब वो कभी खत्म ही नहीं होंगी। बस हमको जरूरत है तो बस इन चीजों को फील करने की, इनकी वैल्यू को वैल्यू करने की, इनकी कदर करने की। To describe the beautiful bounty of the earth, ये पूरा मैंने क्वेश्चन से लिया। चिल्ड्रन, इस लास्ट क्वेश्चन का आंसर आप मुझे दोगे कमेंट सेक्शन में, देखता हूं कितने बच्चे राइट आंसर देते हैं। Poet of this poem is, इस पोएम के जो पोएट हैं वो कौन है? John Keats, William, Robert Frost या English Baba? सो इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे दोगे कमेंट सेक्शन में। आई होप आपको वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.